सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार GA by Piyush sir पे। तो दोस्तों फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपके पीयूष सर आ चुके हैं पूरे सप्ताह का निचोड़ लेकर के। दोस्तों संडे को 11 बजे और मंडे को 11 बजे ये क्लास होती है। दोस्तों दो पार्ट में ये क्लास करते हैं ताकि ज़्यादा लंबी क्लास आए। current affairs को लेकर के हम यहाँ हाजिर होते हैं, जिसमें कि कम इंपॉर्टेंट या लेस इंपॉर्टेंट को हटा दिया जाता है दोस्तों। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास हो जाती है उसके बाद। तो दोस्तों ये क्लास आपको GA by Piyush sir, GA GK GS के वन स्टॉप सेंटर पे हर संडे और मंडे को 11 बजे आपको मिलती है। और दोस्तों बाकी तो बहुत सारे current affairs की और बहुत सारे बैंकिंग की यहाँ पे क्लासेज है, जैसे best 200 last 6 month current affair marathon class रोज रात को 9 बजे होती है, जो आपके सिलेक्शन का ब्रह्मास्त्र है दोस्तों। अगर आप इसके रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आप हाईएस्ट अटेम्प्ट करके आएंगे, अपने सभी दोस्तों यारों से जो है ज़्यादा अटेम्प्ट करके आएंगे दोस्तों, इस बात की गारंटी है। दोस्तों 6 month banking and financial current affair की क्लास भी 11 बजे शुरू कर दी गई है। संडे और मंडे को weekly current affair होते हैं, बाकी सारे दिन जो है आपकी 6 मंथ बैंकिंग और फाइनेंशियल current अफेयर की क्लास होती है यहाँ पर। ओके, क्लियर है? चलिए दोस्तों सबसे पहले आप पीडीएफ्स के लिए जो है GA by Piyush sir Telegram को ज्वाइन कर ले, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, बसंत ने इसे पिन भी कर दिया है। दोस्तों ये पार्ट 2 आज कंप्लीट हो जाएगा करंट अफेयर, तो ये इसका पीडीएफ मैं आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है, आपको टेलीग्राम पे। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसके भी लिंक दिए हुए हैं दोस्तों। और जो लोग पहली बार जुड़ रहे हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, क्योंकि ये है GA GK GS का वन स्टॉप सेंटर। एक बार चैनल विजिट करें, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये यहाँ पे हमारी कंप्लीट तैयारी हमें मिल जाएगी। तो दोस्तों डेली करंट अफेयर वाली क्लास अभी अपनी शिफ्ट हो गई है सरकारी परीक्षा यूट्यूब चैनल पे। तो सबसे पहले सबसे तेज सबसे ज़्यादा करंट अफेयर देते हैं हम लोग सरकारी परीक्षा पे। रोज सुबह 6 बजे ये क्लास होती है दोस्तों, जिसमें हम लोग कोई भी करंट अफेयर नहीं जोड़े, 50 50 60 तो आपके आने वाले हर साल के एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इंटरनल प्रमोशन के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। एग्जाम में जो इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल टर्म्स पूछे जा रहे हैं उस पर मेरी क्लास है यहाँ पे टॉप 10 फाइनेंशियल टर्म्स की क्लास, इसे भी दोस्तों आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है।
इस बार मिशन एसबीआई, इस बार एसबीआई पार, तैयारी जीत की है ना, सिलेक्शन जिद सिलेक्शन की, क्या बात है। ये सब बहुत सारी टैगलाइन जो है यूज करते हैं बड़े बड़े चैनल। हम लोग टैगलाइन यूज नहीं करते, लेकिन हम लोग जो है सिलेक्शन देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो है आइए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश 1 जनवरी 2023 को एक साल के लिए वासेनार अरेंजमेंट की पूर्ण सत्र की अध्यक्षता ग्रहण करेगा? तो दोस्तों ये आपको बताना है। 1 जनवरी से भारत इसकी अध्यक्षता ग्रहण कर रहा है। दोस्तों अगर बात करें कि 2023 में भारत किस किस चीज की अध्यक्षता प्रेसिडेंसी देख रहा है, तो दोस्तों शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की देख रहा है, वासेनार अरेंजमेंट की देख रहा है, G20 की भी 2023 में दोस्तों कर रहा है। 2023 में इंटरनेशनल ईयर ऑफ माइलेट्स भी बन रहा है, वनडे वर्ल्ड कप भी होने वाला है और हॉकी वर्ल्ड कप भी 2023 में भारत में ही होने वाली है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अब आपको एक मैं बहुत अच्छे क्वेश्चन में उलझा करके जाता हूं। क्या है वो क्वेश्चन दोस्तों कि वासेनार अरेंजमेंट किस वेपन के लिए है? वासेनार अरेंजमेंट किस वेपन के लिए व्यवस्था है दोस्तों, ये आपको बताना है। दोस्तों हाल ही में स्टेम 2022 के ऑस्ट्रेलिया के सुपरस्टार के रूप में कितनी भारतीय मूल की महिलाओं को चुना गया है? तो दोस्तों यहां पर जो है 3 महिलाओं को चुना गया है, 3 महिलाओं को आप देख रहे होंगे, है ना। इसका मतलब क्या है? साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स। यहां पे दोस्तों स्टेम का मतलब ये होता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों 3 इंडियन ओरिजिन वीमेन कौन सी है? नीलिमा कडियाला है, डॉक्टर एना बाबा रमनी है और इंद्राणी मुखर्जी है। भैया इंद्राणी मुखर्जी भी हैं। ऑस्ट्रेलिया की सुपरस्टार ऑफ स्टेम में दोस्तों इन लोगों का जो है नाम आया हुआ है। ओके चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों Stephanie Frappart men's FIFA World Cup football world cup में रेफरी बनने वाली पहली महिला बन गई हैं दोस्तों। वह किस देश से हैं? यह किस देश से हैं मेरे भाई? तो यह जो है फ्रांस से हैं स्टेफनी फ्रापार्ट। पुरुषों के वर्ल्ड कप मैच में महिला रेफरी बनने वाली पहली महिला हैं दोस्तों Stephanie Frappart of France. Okay चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों ये किन दो देशों के बीच में मैच होगा जिसमें ये दोस्तों रेफरी बनेंगी? ये आपके लिए एडिशनल क्वेश्चन मैंने दे दिया है। देखते हैं कितने लोग यहाँ पे सही जवाब देते हैं, कितने लोग राइट आंसर देते हैं दोस्तों, ठीक है।
चलिए दोस्तों, नागालैंड 1 दिसंबर को अपना स्थापना दिवस मनाता है। तो दोस्तों नागालैंड ने अपना 60वां स्थापना दिवस मनाया है। 60वां स्थापना दिवस दोस्तों मनाया है। 1963 में दोस्तों ये जो है भारत का 16वां राज्य बना था। इस ओकेजन पे चीफ मिनिस्टर नेफ्यू रियो ने सहयोग प्रोजेक्ट दोस्तों शुरू किया है। ठीक है, अगर दोस्तों बात करें तो अभी किसिमा हेरिटेज विलेज है यहाँ पे, जहां पर दोस्तों अभी हॉर्नबिल फेस्टिवल की भी शुरुआत की गई है। ओके, बात समझ में आ रही है। चलिए दोस्तों, para sports person of the year से किसे सम्मानित किया गया है? तो अवनी लेखरा, जिन्होंने टोक्यो पैरा ओलंपिक में गोल्ड और ब्रॉन्ज दोनों जीता था पैरा शूटिंग में, एक 10 मीटर में एक 50 मीटर में, 10 मीटर में गोल्ड 50 मीटर में ब्रॉन्ज जीता था। अभी चेरोटेक्स वर्ल्ड कप में भी दोस्तों ये गोल्ड जीत के आई, राजस्थान की है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। दोस्तों कौन सी भाषा की फिल्म नरगेसी ने international 53rd IFFI film festival में ICFT UNESCO Gandhi medal जीता है? तो दोस्तों ये ईरान की मूवी है, ईरानियन मूवी है दोस्तों नरगेसी, इसने ये मेडल जीता है। ओके दोस्तों, बिहार के भोजपुर में 10 मोबाइल हेल्थ क्लिनिक की खरीद, संचालन और रख रखाव के लिए REC की CSR पहल का उद्घाटन किया गया। दोस्तों रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कंपनी ये भारत की 12वीं महारत्न कंपनी है। दोस्तों ये प्रश्न आपके अभी एग्जाम में पूछा गया था। CSR का मतलब होता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। 2013 में ये एक्ट आई थी, तब से भारत की सभी कंपनियों को अपने प्रॉफिट का 2% सामाजिक कामों में खर्च करना पड़ता है। तो दोस्तों RK Singh ji जो कि पावर मिनिस्टर हैं दोस्तों, इन्होंने इसकी जो है शुरुआत की है। 10 मोबाइल हेल्थ क्लिनिक बिहार के भोजपुर में। दोस्तों बिहार के भोजपुर में ही 78,220 फ्लैग फहरा करके एक मैदान में दोस्तों अमित शाह की उपस्थिति में Guinness Book of World Record बनाया गया था। दोस्तों बिहार में अभी हर घर गंगा जल पहुंचा करके एक बहुत अच्छी योजना की शुरुआत की गई है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, NDTV की प्रमोटर फर्म RRPR holding ने अपनी इक्विटी का 99.5% हिस्सा बेच दिया है। दोस्तों जो प्रमोटर फर्म थी जिसके हेड थे प्रणव राय दोस्तों जिसके हेड थे, उन्होंने अपना 99.5% बेच दिया है विश्व प्रधान को। विश्व प्रधान जो है दोस्तों ये अडानी की कंपनी है जिसने NDTV को खरीदा है। तो भैया किसने खरीदा है NDTV को? अडानी ग्रुप की कौन सी कंपनी ने खरीदा है? विश्व प्रधान कॉमर्शियल VCPL ने खरीदा है दोस्तों। कितने परसेंट हिस्सेदारी इसके पास? 29.18% हिस्सेदारी NDTV में नियंत्रण हो गई है अब। ठीक है VCPL की, 29.18%। NDTV के प्रणव राय और उनकी वाइफ ने भी इस्तीफा दे दिया है और NDTV के एडिटर जो है दोस्तों उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। क्या नाम है? रवीश कुमार, जिन्हें रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला था, रवीश कुमार ने भी इस्तीफा दे दिया है। दोस्तों एयरलाइन ईजी जेट और विमान इंजन निर्माता रॉल्स रॉयस, ईजी जेट और रॉल्स रॉयस में दोस्तों जो है दुनिया के पहले हाइड्रोजन से चलने वाले एयरक्राफ्ट इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। सफलतापूर्वक दोस्तों परीक्षण कर लिया है, तो ये याद रखिएगा। ओके, चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों 1 दिसंबर को भारत द्वारा G20 की अध्यक्षता ग्रहण करने के उपलक्ष्य में कितने राष्ट्रीय स्मारकों को रोशन किया गया? कितने राष्ट्रीय स्मारकों को रोशन किया गया दोस्तों, ये आपको बताना है। तो यहां पे 100 राष्ट्रीय स्मारकों को रोशन किया गया, 100 राष्ट्रीय स्मारकों को क्या किया गया मेरे भाई? रोशन किया गया है। ओके, चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? Who has been appointed as the new executive director of PNB Punjab National Bank? तो दोस्तों यहाँ एम परम शिवम को जो है PNB के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है। दोस्तों PNB की स्थापना 1894 में हुई थी और दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। लाला लाजपत राय इसके फाउंडर थे और AK Goyal इस समय हेड हैं। AK Goyal IBA के भी हेड हैं दोस्तों, ठीक है। PNB ने पतंजलि के साथ मिलकर के को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड को भी लॉन्च किया गया था। Okay, very good. दोस्तों भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में देश का सबसे बड़ा इंटरनेशनल योगा सेंटर स्थापित हो रहा है? तो दोस्तों ये जम्मू कश्मीर के उधमपुर में देश का सबसे बड़ा योगा सेंटर जो है स्थापित हो रहा है, विलेज मंतलाई में, चेनानी तहसील में। दोस्तों चेनानी से याद आया, नासरी चेनानी जो है दोस्तों ये भारत का सबसे लंबा जो टनल है वो यहीं पर है, जिसे श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों गांव तवी नदी के तट पर ये इंटरनेशनल योगा सेंटर जो है लोगों की सेवा करेगा। दोस्तों अगर योगा फेस्टिवल की बात करें तो जिद्दा में मनाया गया था, सऊदी अरब में। योगा दोस्तों 21 जून को मनाया गया और मैसूर पैलेस में मनाया गया इस बार, और योगा फॉर ह्यूमैनिटी थीम थी। ये क्वेश्चन अभी SSC CGL के फर्स्ट शिफ्ट में पूछा था, योगा फॉर ह्यूमैनिटी। दोस्तों भारतीय नौसैनिक बेड़े शिवालिक और कारमोटा किस शहर का दौरा करने जा रहे हैं? दोस्तों विवादित साउथ चाइना सी पर ये पहुंच चुके हैं, वियतनाम के हो ची मिन सिटी पर पहुंच चुके हैं, Vietnam Hanoi Dong, Vietnam Hanoi Dong दोस्तों, ठीक है, क्लियर है या याद रहेगा। चलिए दोस्तों किस देश ने चंद्रमा अंतरिक्ष यान को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाने के लिए भाप का इस्तेमाल किया है? भाप का इस्तेमाल किया है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। तो भाप का इस्तेमाल यहां पे किया गया है। भाप से दोस्तों अंतरिक्ष यान चल रहा है, आसान बात थोड़ी है। तो दोस्तों यहां पे आंसर होगा जापान ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कीजिएगा दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कीजिएगा। ओके, तो दोस्तों इस जापान ने successfully used steam to propel its Aquarius spacecraft. Spacecraft का नाम भी याद कर लीजिए दोस्तों, एक्वेलियस स्पेसक्राफ्ट है। और उस एजेंसी का नाम याद कर लीजिए JAXA, Japan aerospace exploration agency. Japan की जो है, जैसे अमेरिका की नासा है, भारत की इसरो है, ठीक है। तो याद रखिएगा वाटर प्रपल्सन सिस्टम इन्होंने यूज किया है। तो दोस्तों इन्होंने जो स्पेसक्राफ्ट में जो इंजन यूज किया उसका नाम एक्वेरियस रखा है। एक्वेरियस जैसे कुंभ की तरह नहीं होता है, उसको नाम एक्वेरियस रखा है। जापान की कैपिटल टोक्यो, येन यहाँ की दोस्तों करेंसी है और फूमियो किशिदा यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ठीक है, ओके, प्रधानमंत्री हैं। दोस्तों किस राज्य ने अपने जीडीपी को दुगना करने के लिए प्रबंधन सलाहकार मैकिन्से को अपॉइंट किया है? तो मैकिन्से को अपॉइंट उत्तराखंड ने किया है और डिलॉइट को अपॉइंट दोस्तों किया है यूपी ने। दोस्तों डिलॉइट इंडिया के सीईओ के रूप में किसे जो है वो किया गया है, अभी अपॉइंट किया गया, बताइए। मैकिन्से उत्तराखंड के लिए और डिलॉइट यूपी के लिए। ओके, जीएसडीपी का मतलब होता है ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, यानी जीडीपी की को स्टेट की जीडीपी को जीएसडीपी कहते हैं। दोस्तों भारत ने इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटेजिक प्लान में डिजिटलाइजेशन को शामिल करने के लिए किस देश के प्रस्ताव का समर्थन किया है? तो दोस्तों इन्होंने संयुक्त अरब अमीरात के प्रस्ताव का समर्थन किया। भारत यूएई के प्रस्ताव का समर्थन करता है, यूएई भारत के प्रस्ताव का समर्थन करता है। यही दोस्तों का जो है कर्तव्य होता है कि तुम जो बोल कहोगे वही बात कहेंगे, जो दिन को तुम रात कहोगे तो हम रात कहेंगे। दोस्तों यूएई की कैपिटल अबू धाबी है और दिरहम यहाँ की करेंसी है। दोस्तों एक दुबई भी यहाँ जगह है जहाँ पे आईसीसी का हेडक्वार्टर है।
नई दिल्ली में प्रगति मैदान में 14 नवंबर को शुरू हुए 41वें इंटरनेशनल ट्रेड फेयर की जो थीम थी vocal for local, local to global थी। कौन सा पॉइंट इसमें गलत है? कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर ने इसे शुरू किया था, ये भी सही है। Ministry of health and family welfare pavilion को outstanding contribution toward public communication and outreach award मिला है, बिल्कुल सही है, स्वास्थ्य मंत्रालय को मिला है। अफगानिस्तान को गोल्ड मेडल मिला है फॉरेन सेक्टर में, अफगानिस्तान के पेवेलियन को मिला है गोल्ड मेडल फॉरेन सेक्टर में, विदेशी देशों में, ये भी बिल्कुल सही है। गुजरात गोल्ड मेडल जीता है स्टेट और यूनियन टेरिटरी में, ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, ये बिल्कुल गलत है। बात समझ में आ रही है? तो ये बिल्कुल गलत क्यों है? क्योंकि केरल को मिला है। स्टेट में बेस्ट मंडप, बेस्ट पेवेलियन का अवार्ड केरल को मिला है, विदेश में अफगानिस्तान को मिला है और मंत्रालयों में हेल्थ मिनिस्ट्री को मिला है दोस्तों। प्रगति मैदान में दिल्ली में ये 14 नवंबर से ये शुरू हुआ था ट्रेड फेयर। दोस्तों 30 नवंबर को किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में पहला जनजातीय शीतकालीन महोत्सव आयोजित किया गया? First ever tribal winter festival 30 नवंबर को आयोजित की गई दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर में। ट्राइबल विंटर फेस्टिवल दोस्तों कहाँ पे मनाई गई? जम्मू एंड कश्मीर में मनाई गई है। कश्मीर के बांदीपोरा ने जो है इसे होस्ट किया है, ठीक है। बांदीपोरा जिले के अलोसा क्षेत्र के केटसन गांव में ये मनाया गया है दोस्तों जनजातीय शीतकालीन महोत्सव। दो आदिवासी समुदायों ने सभी भौगोलिक, सामाजिक और राजनीतिक बाधाओं के बीच गुर्जरों की लड़ाई की भावना को चित्रित करते हुए गतका का प्रदर्शन भी किया। त्योहार का उद्देश्य लोगों को होम स्टे, घुड़सवारी, होटल प्रबंधन आदि के बारे में शिक्षित करना है। दोस्तों उस बैंक का नाम बताइए जिसे हाल ही में आरबीआई ने अपने गवर्नमेंट बिजनेस के लिए अंडरटेक किया है, ऑथोराइज्ड किया है। तो दोस्तों तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक भी अब भारत सरकार के जो है बिल्स को, टैक्सेस को वो ले पाएगा। तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक पे 3 साल से प्रतिबंध लगा था, वो भी हटा था। तो टूकोडी में इसका हेडक्वार्टर है। केवी राममूर्ति दोस्तों इसके हेड है, ठीक है। दोस्तों सेबी ने प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से डेप्ट सिक्योरिटीज में लिस्टिंग के लिए जो टाइमलाइन है, जो समय सीमा है, उसको T+4 days से घटा करके T+3 days कर दिया है। जो नियम कब से प्रभावी होगी? तो दोस्तों ये इफेक्ट से आएगी 1 जनवरी 2023 से, यानी अगले साल के पहले दिन से ये आएगी दोस्तों, ठीक है, 1 जनवरी 2030 से आएगी।
सेबी की हेड है मदाबी पुरी बुच। दोस्तों किस देश ने हाल ही में Nagpur Mumbai super communication expressway परियोजना को डेवलप करने के लिए 1495 करोड़ रुपए के आर्थिक विकास सहयोग कोष ऋण के लिए भारत के साथ टाई अप किया है? तो दोस्तों ये साउथ कोरिया है जो कि Nagpur Mumbai super communication expressway project के लिए भारत को economic development cooperation fund loan दे रहा है। साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल है, वॉन यहाँ की करेंसी है। दोस्तों बुसान यूनिवर्सिटी में इंडिया सेंटर ओपन किया, इंडियन एम्बेसी में सारंग महोत्सव मनाया गया। और दोस्तों साउथ कोरिया की जो है किंग्स करके क्या थी, किंग्स करके एक मूवी थी, मैं फिर बाबा भूल जाता हूँ, वो सीरीज थी 20 एपिसोड की टीवी सीरीज, उसे एमी अवार्ड मिला है। ठीक है दोस्तों, उस पेमेंट बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में पैन कार्ड जारी करने के लिए प्रोटीन eGOV technology के साथ टाई अप किया है। तो eGOV के साथ tie up Fino payment bank ने किया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। पैन कार्ड दोस्तों 10 डिजिट का होता है। किस देश ने हाल ही में पूरे भारत में एनर्जी ट्रांजिशन प्रोजेक्ट के लिए 1 बिलियन यूरो की घोषणा की? अब यूरो शब्द आ गया तो पहले अमेरिका छट गया क्योंकि भाई यूरोपियन कंट्री ही होगी। तो दोस्तों जर्मनी के साथ ये जो है टाई अप हुआ है 1 बिलियन यूरो का। दोस्तों जर्मनी में G7 हुआ। जर्मनी की पूर्व चांसलर एंजेला मर्केल को नानसेन रिफ्यूजी प्राइज और यूनेस्को पीस प्राइज मिला है। जर्मनी के नए चांसलर ओलाफ स्कोल्ज बन गए हैं दोस्तों। ठीक है, जर्मनी में अभी हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन के फ्लीट का उद्घाटन किया गया और सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन भी जर्मनी में शुरू हुई है। जर्मनी में दोस्तों हैंड नॉटेड कश्मीर से कालीन QR code GI tag वाला एक्सपोर्ट भी किया गया था। दोस्तों किस भारतीय कंपनी ने हाल ही में यूके के रेल डेटा मार्केट प्लेस को डेवलप करने के लिए रेल डिलीवरी ग्रुप से 6 साल का अनुबंध प्राप्त किया है? तो दोस्तों ये जो है TCS ने किया है। तो दोस्तों यूके की जो है रेल डेटा मार्केट प्लेस को TCS जो है दोस्तों सर्विस देगा। TCS Bharat की सबसे मूल्यवान सॉफ्टवेयर कंपनी है और सबसे बड़ी प्राइवेट कंपनी की एम्प्लॉयर है जो कि 5,92,000 लोगों को एम्प्लॉयमेंट देती है। तो दोस्तों ये जो है भारत की सबसे जो है सेकंड मूल्यवान है रिलायंस के बाद, और दोस्तों सबसे बड़ी एम्प्लॉयर है, सबसे बड़ी एम्प्लॉयर है प्राइवेट में।
सरकारी में नहीं, क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी एम्प्लॉयर तो आपकी वो है डिफेंस मिनिस्ट्री, वो दुनिया की सबसे बड़ी है। लेकिन प्राइवेट में अगर कोई है सबसे बड़ा एम्प्लॉयर तो वो TCS ही है, Tata consultancy services. Tata consultancy services का 2004 में IPO आया था। उसके दोस्तों करीब जो है 18-20 साल बाद भारत में 2 दशक के बाद टाटा फिर से एक IPO ला रहा है टाटा प्ले का। टाटा प्ले जिसका पुराना नाम दोस्तों टाटा स्काई था। दोस्तों सिंगापुर में भारत दुनिया की सबसे बड़ी पैसेंजर ट्रेन रहतियान रेलवे ने शुरू करी है। दोस्तों किस राज्य के ग्रीन स्टार्टअप ट्री टैग ने लाइफ ऑन लैंड की कैटेगरी के तहत क्लाइमेथॉन को जीता है? दोस्तों पेपर पेन लेके जरूर बैठा कीजिए, क्योंकि नोट कर लिया कीजिए जो मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, क्योंकि वो तो लिखा नहीं रहता है, वो PDF में भी नहीं मिलेगा। तो नोट कमाना है तो नोट करना होगा दोस्तों, इस बात को ध्यान रखिएगा। नोट नहीं कमाना है तो कथा सुनते रहिए। दोस्तों केरला जो है कि ये ग्रीन स्टार्टअप ट्री टैग है जिसे दोस्तों लाइफ ऑन लैंड कैटेगरी में क्लाइमेथॉन अवार्ड जीता है। ओके ठीक है, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों रिलायंस बेस्ट एम्प्लॉयर है भारत की, दुनिया में 20वें नंबर पे है। ओके, और सैमसंग दुनिया की बेस्ट एम्प्लॉयर है। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र के एड्स दिवस, संयुक्त राष्ट्र एड्स दिवस जो है 1 दिसंबर को मनाया जाता है। एड्स का फुल फॉर्म होता है दोस्तों, एड्स एक बीमारी है, HIV positive अगर आप हो गए तो एड्स हो जाएगा। Acquired immunodeficiency syndrome, acquired immunodeficiency syndrome. दोस्तों ये एड्स 1 दिसंबर को मनाया जाता है दोस्तों, और इसकी थीम है इक्वलाइज। क्या थीम है? इक्वलाइज दोस्तों इसकी थीम है। ओके क्लियर है, बात समझ में आ रहा है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। 2004 से दोस्तों ये जो है कैंपेनिंग एड्स डे की चल रही है। ओके दोस्तों रेड रिबन यूज किया जाता है एड्स के लिए, रेड रिबन को यूज किया जाता है, रेड रिबन सिंबल के रूप में होता है एड्स के लिए। दोस्तों पिंक रिबन किसके लिए होता है बता सकते हो तुम लोग? यस नव्या, जो मैं बोलता हूँ वो तो डेफिनेटली एग्जाम में आता है, क्योंकि मैं तभी मेरे मुंह से वो निकलता है, माँ सरस्वती निकालती हैं कि भैया ये एग्जाम में आएगा। जैसे ये देखो सामने दिख गया, वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स किसने लॉन्च किया है? वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की तरह वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स भी यूपी से ही लॉन्च हुआ है। हर डिस्ट्रिक्ट में एक स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने वाले सेंटर को बनाया जाएगा दोस्तों यूपी में। और दोस्तों याद रखिएगा कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की ब्रांड एम्बेसडर कंगना रनावत थी दोस्तों, वो जो है योगी आदित्यनाथ जी ने उन्हें बनाया गया था। ठीक है, क्लियर है। शिव कुमार जी आपका ये दूसरी तीसरी बार मैसेज आ रहा है, क्या चाह रहे हैं हम पूरा पढ़ ले तभी आप मानेंगे? जब हम इतना फास्ट कराते हैं तब weekly current affair 2 घंटे में जाके कंप्लीट होता है। हम अगर धीरे धीरे कराएंगे तो पूरा दिन लग जाएगा। ठीक है, जहाँ धीरे कराना है वहाँ तो हम जो है कोशिश करते ही हैं, लेकिन मेरे पास करंट अफेयर इतने ज़्यादा होते हैं, मैं क्या करूँ। दोस्तों किस राज्य के समुद्र तट पर विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत के पहले स्थायी रैंप का उद्घाटन नवंबर में किया गया? In which states which India's first permanent ramp for person with disability was inaugurated in November 2022? तो दोस्तों यहाँ पर तमिलनाडु की मरीना बीच में दिव्यांग लोगों के लिए भारत के पहले स्थायी रैंप का उद्घाटन किया गया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? बात समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों उत्तराखंड ने किसे अपने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? उत्तराखंड सरकार ने किस राज्य को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो दोस्तों ये प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। उत्तराखंड ने दोस्तों भी 5 लोगों को उत्तराखंड रत्न अवार्ड भी दिया था, जिसमें कि अजीत डोभाल जी थे, प्रसून जोशी जी थे और दोस्तों CDS Vipin Singh Rawat ji थे। दोस्तों आर्टेमिस 1 नासा का मून मिशन है। इसके ओरियन कैप्सूल ने दोस्तों इतनी लंबी यात्रा की है, पृथ्वी से 4,01,798 किलोमीटर की यात्रा करके मनुष्यों को ले जाने के लिए डिजाइन किए गए अंतरिक्ष यान के लिए एक नया अंतरिक्ष उड़ान रिकॉर्ड बना दिया है। आर्टेमिस 1 मिशन को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आर्टेमिस 1 दोस्तों एक मून मिशन है जिसे नासा ने लॉन्च किया और उसके स्पेसक्राफ्ट का क्या नाम है दोस्तों? ओरियन। ओरियन नाम है दोस्तों, उसका भी नाम याद रखिएगा। ठीक है, चंद्रमा के उस पार तक पहुंच गया, बहुत लंबी दूरी तय की है। दोस्तों केंद्रीय मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान ने किस शहर में एनिमल क्वारंटाइन सर्टिफिकेशन सर्विस का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों इन्होंने जो है बेंगलुरु में किया है, union minister doctor Sanjeev Kumar Balyan ने। ठीक है दोस्तों, यूएस डिक्शनरी मरियम वेबस्टर ने किसे अपना वर्ड ऑफ the year चुना है? वर्ड ऑफ the year चुना है दोस्तों गैस लाइटिंग वर्ड को। गैस लाइटिंग वर्ड क्या है? किसी को दोस्तों अपने जाल में फंसा करके, गुमराह करके, उसका माइंड वॉश करके उसको अपने फायदे के काम करवाना, जैसे कि कश्मीर में जो है आतंकवादियों को पाकिस्तान में बैठे उनके चाचा गुमराह करके उनको जो है आत्मघाती बना देते हैं, वैसा ही कोई शब्द है गैस लाइटिंग। दोस्तों एक मून लाइटिंग शब्द भी है कि एक घर से काम कर रहे हैं, एक ही साथ दो कंपनी के लिए काम कर रहे हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं करता हूं अपने चैनल पे भी और सरकारी परीक्षा पे भी, तो वो उसे मून लाइटिंग कहते हैं। दोस्तों अभी कैम्ब्रिज ने जो है होमर शब्द को अपना वर्ड ऑफ the year चुना है और कोलिंस ने दोस्तों परमा क्राइसिस को अपना वर्ड ऑफ the year चुना है। होमर शब्द बेसबॉल में यूज किया जाता है और परमा क्राइसिस परमानेंट क्राइसिस, जैसे कोरोना खत्म ही नहीं हो रहा था, क्राइसिस लग रहा था कभी खत्म होगा कि नहीं होगा। परमा क्राइसिस जैसे रशिया और यूक्रेन का युद्ध जो खत्म ही नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इन सबको वर्ड ऑफ the year चुना गया। होमर को सबसे ज्यादा बार सर्च किया गया था। एनएसओ दोस्तों जीडीपी की हर क्वार्टरली रिपोर्ट देती है। पिछले क्वार्टर में जो रिपोर्ट आई थी अप्रैल मई जून में, वो आई थी 13.5%। जुलाई अगस्त सितंबर में दोस्तों 6.3% की जीडीपी ग्रोथ आई है। एनएसओ मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत आती है। ओके, याद रखिएगा, ठीक है। और दोस्तों जिसके मंत्री हैं Rao Inderjit Singh. Okay, very good. दोस्तों भारत में मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशियो कितनी है? तो दोस्तों ये 100 से कम हो गई है, 97 पर लाख लाइव बर्थ। 1 लाख लाइव बर्थ पे 97 माताओं की मृत्यु हो जाती है 2018 से 20 के आंकड़े के अनुसार, ठीक है। तो करीब बहुत ज़्यादा थी दोस्तों, 130 थी 2014 से 16 तक, धीरे धीरे कम होते होते 97 आई है। 2030 तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का टारगेट है 70, कि 70 तक ले आना चाहिए, ठीक है। दोस्तों अमेरिका में the emissary of peace prize किसे दिया गया है? अमेरिका में एमिसरी ऑफ पीस अवार्ड दोस्तों दिया गया है श्री श्री रविशंकर को। किसे दिया गया है? जो है श्री श्री रविशंकर को दिया गया है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। शिव कुमार कह रहे हैं इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट 98 है। हाँ, मॉर्टेलिटी रेट 1000 पे निकाला जाता है, वहां पे मॉर्टेलिटी रेशियो जो था वो 1 लाख पे निकाला गया, तो 28 इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है। ये पुरुषों महिलाओं का इस बार दोनों का इक्वल रहा है भारत में। ये बिल्कुल सही शिव कुमार कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। दोस्तों बीएसएफ ने यह फैसला किया है कि वो अपने स्थापना दिवस परेड को अब अलग अलग राज्य में आयोजित करेगा। तो इस बार का बीएसएफ स्थापना दिवस परेड किस राज्य में आयोजित करेगा? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स पंजाब में करेगा, ताकि उसको देख के लोग इंस्पायर्ड हों, बच्चे इंस्पायर्ड हो कि हम बीएसएफ में जाएंगे, बड़े हो करके बीएसएफ में जाएंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों इस बार जो है गुरु नानक यूनिवर्सिटी परिसर अमृतसर में आयोजित की जाएगी 58वीं स्थापना दिवस परेड 4 दिसंबर को। दोस्तों 4 दिसंबर कल थी दोस्तों, और 4 दिसंबर को ही नेवी डे भी मनाया गया। नेवी डे 1971 में कराची पोर्ट को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद कर दिया था भारत की सेना, भारत की नेवी ने। उसी विजय दिवस को वो नेवी डे के रूप में मनाती है, जिसके बाद बांग्लादेश आसानी से आज़ाद करा लिया गया। 90,000 पाकिस्तानियों को सरेंडर करा लिया गया, क्योंकि उधर से अब पाकिस्तान से कोई मदद आने की संभावना नहीं थी, क्योंकि उनके पोर्ट को ही हमने तहस नहस कर दिया था। दोस्तों 53rd International Film Festival of India award का ये जो है पूरा का पूरा खाका है। तो चिरंजीवी को Indian film personality of the year का अवार्ड मिला है। कार्लो सौरो को दोस्तों Satyajit Ray life time achievement award मिला है। और वसुधैव कुटुंबकम दोस्तों इसकी थीम में रही है और वही G20 की भी थीम है दोस्तों। और ईरानियन फिल्म नरगेसी को दोस्तों, जिसके डायरेक्टर पायम इस्केंदरी हैं, ICFT UNESCO Gandhi medal मिला है अवार्ड, ठीक है। ये 53rd वाला दोस्तों इंडिया में हुआ था, 52nd वाला भी इंडिया में, मतलब गोवा में, दोनों गोवा में हुआ था, ठीक है। और लेकिन दोस्तों फिल्म बाजार का कौन सा एडिशन था जिसमें कि बांग्लादेश की मूवी आगंतुक को अवार्ड दिया गया था? फिल्म बाजार का कौन सा एडिशन था ये आपको बताना है। नेवी डे 1950 कहाँ से आ गया? 1971 में युद्ध हुआ था, 1950 में कहाँ से आ गया? 1950 में नेवी आई थी वो अलग बात है, लेकिन नेवी डे जो है वो दोस्तों 1971 के हिसाब से 51वीं मनाई गई है, 51वीं मनाई गई है, ठीक है। और फिल्म बाजार 16वीं थी। Very good, very good. दोस्तों अभी देखिए यहाँ पे मातृ मृत्यु रेशियो की जो बात की जा रही है कि अभी 97 पहुंच गई है, बिल्कुल सही है। केरला में दोस्तों जो है सबसे कम जो है देखी जा रही है, 19 जो है देखी जा रही है, बिल्कुल सही है। और सबसे ज़्यादा यूपी की बात हो रही है, गलत है, यूपी नहीं आसाम में सबसे ज़्यादा मोर्टेलिटी रेशियो है मातृ का, मदर का, तो ये आसाम होगा, यानी सी वाला पॉइंट गलत है, ए और बी जो है सही है, ठीक है। केरला में सबसे कम है 19 और 195 आसाम में है दोस्तों, ठीक है। तो ये है रिपोर्ट, ओके। दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या कर दिया है? दोस्तों कई मंकी लोगों ने टेड्रोस अधानोम से कंप्लेन की, क्योंकि दोस्तों चाइना के लोगों के बड़े खास हैं और चाइना के लोगों की शक्ल मंकी की तरह लगती है। तो दोस्तों मंकी पॉक्स से उनकी भावनाएं आहत होती थी। तो दोस्तों इसलिए जो है उसका नाम टेड्रोस अधानोम ने एमपॉक्स कर दिया, क्योंकि चाइना से ये बड़े खुश रहते हैं। तो दोस्तों इन्होंने जो है चाइना को कोरोना से बचा लिया, पूरी दुनिया को कोरोना के चपेट में जाने दिया, ठीक है। और खूब पैसा वसूला, खूब टेड्रोस अधानोम ने मजा लिया। टेड्रोस अधानोम इथियोपिया के हैं और टेड्रोस अधानोम इथियोपिया, अदिस अबाबा वहाँ की कैपिटल है, बिर वहाँ की करेंसी है। लेकिन WHO जो है वो जेनेवा की है, स्विट्जरलैंड की। 7 अप्रैल 1948 को आई थी। 7 अप्रैल को हम लोग वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। Only one our planet our health दोस्तों ये थीम रही है उसकी। दोस्तों 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता हमने मालदीव को दी है, उसकी जो है दोस्तों माली हालत ठीक नहीं है। मालदीव दोस्तों दुनिया का सबसे बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन है और भारत का भी सबसे बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन मालदीव ही है। मालदीव की कैपिटल माले है और दोस्तों मालदीवियन रुपया जो है यहाँ की करेंसी है। दोस्तों फॉरेन मिनिस्टर अब्दुल्ला शाहिद जो है दोस्तों जो है से मुलाकात हुई थी दोस्तों, जिसमें ये चेक उन्हें दिया गया। अब्दुल्ला शाहिद दोस्तों यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के हेड हुआ करते थे, जनरल असेंबली के, और उस समय उन्होंने नागराज नायडू को यूएन ब्यूरोक्रेसी का हेड बनाया था। दोस्तों सेबी ने म्यूचुअल फंड की इन्वेस्टमेंट लिमिट को इंक्रीज किया है डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में। सिंगल यूजर डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में अगर यू निवेश करना चाहे तो वो एनएवी का 12% तक कर सकता है। एनएवी के 10% से लिमिट को बढ़ा के एनएवी के 12% कर दी गई है। ओके, म्यूचुअल फंड को दोस्तों सेबी रेगुलेट करती है, याद रखिएगा, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को कल जो है एमफी का भी हेड पढ़ाया था और सेबी का भी हेड पढ़ाया था और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का भी हेड पढ़ाया था। आपको बताना है कि कौन है तीनों के हेड। दोस्तों ओपन फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी जो कि 100वीं यूनिकॉर्न थी भारत की, उसके साथ दोस्तों एशिया का पहला end to end embedded finance platform Zwitch को लॉन्च करने के लिए किस बैंक ने टाई अप किया है? ज्विच को लॉन्च करने के लिए दोस्तों यहां पर एसबीएम बैंक इंडिया ने टाई अप किया है। एसबीएम बैंक इंडिया ने दोस्तों क्या किया है? टाई अप किया है। ओके, क्लियर है? चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद। एशिया का पहला end to end embedded finance platform है Zwitch. Zwitch will offer no code, low code, full stack application programming interface solution. क्या बात है।
दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी हाल ही में सिंगापुर एयरलाइंस और टाटा सन्स के साथ विलय करने के लिए सहमत हुई है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ, विस्तारा और एयर इंडिया का विलय होगा। एयर इंडिया टाटा की है और सिंगापुर एयरलाइंस में दोनों का पैसा है, सिंगापुर एयरलाइंस का भी टाटा सन्स का। विस्तारा जब मर्ज हो जाएगी एयर इंडिया में तो साफ जाहिर सी बात है सिंगापुर एयरलाइंस तो खत्म हो जाएगी, नहीं तो सिंगापुर एयरलाइंस एयर इंडिया में निवेश करेगी। तो सिंगापुर एयरलाइंस और टाटा सन्स की ये मिली जुली कंपनी हो जाएगी एयर इंडिया, जिसमें विस्तारा का विलय हो जाएगा, जिसमें विस्तारा का विलय हो जाएगा। तो समझ गए। तो दोस्तों ये जो है मर्जर बहुत बड़ा मर्जर है, 20,585 मिलियन जो है यहाँ पे सिंगापुर एयरलाइंस एयर इंडिया में इसके लिए निवेश करेगी और एयर इंडिया में 25.1% का शेयर सिंगापुर एयरलाइंस को अलॉट किया जाएगा और ये मर्जर पूरा होने में मार्च 2024 लग जाएगा दोस्तों, ठीक है, ओके। एयर इंडिया ने अभी first Boeing 777 long range Vihaan को दोस्तों जो है अभी रिसीव किया है, ठीक है, which means dawn of a new era. दोस्तों भारत ने युवा पुरुष और महिला विश्व चैंपियनशिप ला नूसिया स्पेन में कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो भारत ने दोस्तों इस बॉक्सिंग चैंपियनशिप में 4 गोल्ड मेडल जीते हैं, टोटल 11 मेडल जीते हैं लू नूसिया और स्पेन में, ठीक है दोस्तों, जिसमें से 4 गोल्ड, 3 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं दोस्तों, ठीक है। दोस्तों कीर्ति ने सिल्वर जीता है लेकिन रवीना ने गोल्ड जीत लिया है दोस्तों, याद रखेंगे, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों समन्वय नाम से एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ एक्सरसाइज की गई है, ये किसने किया है? इंडियन एयरफोर्स ने किया है, जिसके हेड हैं विवेक राम चौधरी। और दोस्तों 8 अक्टूबर 1932 को ये आई थी, 8 अक्टूबर को हम लोग एयरफोर्स डे मनाते हैं। इस बार हमने 90वां एयरफोर्स डे मनाया था, जो कि अभी 10 साल बाद इसका 100वां एयरफोर्स डे होगा। ये दोस्तों मनाया कहाँ गया था? तो एयरफोर्स स्टेशन आगरा में मनाया गया। समन्वय का आयोजन कहाँ हुआ था? एयरफोर्स स्टेशन आगरा में हुआ था दोस्तों, इसे याद रखेंगे, ओके, क्लियर है, वेरी गुड। दोस्तों संस्कृत में बनी हुई साइंस डॉक्यूमेंट्री फिल्म को यानम को भी 53rd international film festival of India में दिखाया गया था। तो दोस्तों संस्कृत में बनी हुई फिल्म यानम पूछी जा सकती है यह आपके एग्जाम में दोस्तों, ठीक है।
जो मंगलयान मिशन था दोस्तों उसी को पूरा चित्रित किया गया है। माई ओडिसी बुक जो थी दोस्तों, जो इसरो के उस समय हेड थे के राधाकृष्णन जी, पद्म भूषण प्राप्त है, उन्हीं के बुक से दोस्तों ये पूरी की पूरी मूवी बनाई गई है। ठीक है, पहली साइंस संस्कृत फिल्म है in the history of world cinema, Yanam इसका नाम रखा गया है। पैनोरमा सेक्शन में दोस्तों इसे दिखाया गया पंजिम गोवा में। दोस्तों भुकिया और किस खिलाड़ी ने नेशनल अंडर 13 बैडमिंटन खिताब जीता है? तो भुकिया ने पुरुषों में जीता है और पटरी ने महिलाओं में जीता है। अंडर 13 है तो पुरुष महिला ना कह के लड़का लड़की कह सकते हैं, बच्चे बच्चियों को मिला है। दोस्तों अभी आपने देखा था कि बैडमिंटन एकेडमी कहाँ ओपन हुई थी, तो ये यूपी में हुई थी दोस्तों, वहीं पर ये प्रोग्राम हुआ है, वहीं पर ये प्रोग्राम हुआ है। निशांत भुकिया तेलंगाना के हैं और तानवी पटरी जो है वो उड़ीसा की है। ठीक है दोस्तों, हाल ही में नई दिल्ली में ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट के 7वें एडिशन को किसने संबोधित किया है? तो 7th addition को एस जयशंकर जी ने सबमिट किया है। यहाँ पे दो क्वेश्चन और बनेंगे कि ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट कहाँ पर हुई, तो दिल्ली में हुई दोस्तों। इसका कौन सा एडिशन हुआ, तो इसका दोस्तों 7th addition हुआ। ये दो प्रश्न और बन सकते हैं। ओके, क्लियर है? चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों इसकी थीम क्या थी? जियो पॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी। 2016 से ये दोस्तों हो रही है, उस हिसाब से ये 7th addition है इसकी। दोस्तों KVIC khadi और ग्रामोद्योग आयोग के हेड कौन है? मनोज कुमार है। इन्होंने किस जिले में खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा पुनर्निवास योजना, यानी कि दोस्तों जो है रीहैब प्रोजेक्ट, इंग्लिश में पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा समझ में आएगा, रीहैब प्रोजेक्ट का मतलब भी है कुछ, तो दोस्तों इसे जो है नैनीताल में शुरू किया गया रीहैब। यहाँ बहुत छोटे छोटे बॉक्सेस आपको दिख रहे होंगे, वो क्या है भैया? रीहैब प्रोजेक्ट्स दोस्तों ये क्या है? 330 दोस्तों बी बॉक्सेस यहाँ पे बी कॉलोनीज और टूल किट्स को यहाँ पे दोस्तों free of cost Chausala village को दे दिया गया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों ये चौसला विलेज जो है नैनीताल को रीहैब, रीहैब का मतलब है reducing human attacks using honey bee. Honey bee के लिए जो है ह्यूमन अटैक्स को कम से कम प्रभावित करना है ना, वरना तो हनी बीज जो है बहुत बुरा हाल करते हैं। तो दोस्तों ये जो है यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दिया गया है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग का काम ही है गांव में क्या आयोग क्या उद्योग बढ़ सकता है उसको प्रमोट करना।
दोस्तों मैरिको के सफोला फिटिफाई के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो जाह्नवी कपूर को अपॉइंट किया गया है। पीनट बटर की ये कंपनी है, है ना। हेल्थ का रखो फिट फिट, भाई साहब ये पीनट बटर के जो है ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं जाह्नवी कपूर। दोस्तों किस मंत्रालय ने नई दिल्ली के प्रगति मैदान के 41वें इंटरनेशनल ट्रेड फेयर में सार्वजनिक संचार और आउटरीच के लिए उत्कृष्ट योगदान का पुरस्कार जीता है? तो दोस्तों यहाँ पे किस मिनिस्ट्री ने outstanding contribution toward public communication and outreach award जीता है? तो दोस्तों ये जीता है हेल्थ मिनिस्ट्री ने, अभी मैंने आपको बताया भी था, हेल्थ मिनिस्ट्री ने ये जीता है। अफगानिस्तान ने फॉरेन सेक्टर में जीता, केरल के पेवेलियन ने यूनियन टेरिटरी और स्टेट्स में जीता है। ठीक है दोस्तों, which state is the first north eastern state to launch its mental health and social care policy? Mental health और सोशल केयर पॉलिसी लॉन्च करने वाला उत्तर पूर्वी भारत का पहला राज्य जो है वो मेघालय बना है। दोस्तों मेघालय ने जो है अभी पूरी की पूरी जो है क्या कहते हैं टोल प्लाजा को अपने यहाँ से खत्म किया है। मेघालय के रबड़ लिविंग रूट ब्रिज को दोस्तों अभी यूनेस्को ने अपने टेंटेटिव लिस्ट में इंक्लूड किया है। और दोस्तों मेघालय के चेरापूंजी और मासिन राम दुनिया के सबसे ज़्यादा वर्षा वाले बारिश वाले स्थान है। चेरापूंजी को भी बीट कर दिया है मासिन राम ने। ठीक है, मेघालय ने इस बार का WSIS award भी जीता है। दोस्तों निम्नलिखित में से किस योजना के तहत नई चेतना जेंडर स्कीम को लॉन्च किया गया है, जेंडर कैंपेन को लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों ये रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत किया गया है। सहेंगे नहीं कहेंगे, ये वीमेन्स को दोस्तों जो है उभारने वाली योजना है, जो कि चलेगी दोस्तों 23 दिसंबर तक, 23 दिसंबर तक चलेगी, जिस दिन फार्मर्स डे मनाते हैं, किसान दिवस मनाते हैं, चौधरी चरण सिंह जी के बर्थडे पर। ठीक है, तो दोस्तों इसे जो है तमिलनाडु में लॉन्च किया गया है कुटुंब श्री के लीडरशिप में। ओके, तो दोस्तों लिंग आधारित हिंसा को अस्वीकार करना, उसके खिलाफ आवाज़ उठाना और अपने अधिकारों के बारे में ज्ञान प्रदान करने के लिए ये चलाया जाएगा अभियान। दोस्तों किस खिलाड़ी ने उत्तर प्रदेश के खिलाफ Maharashtra Vijay Hazare trophy quarter final के 49वें ओवर में वर्ल्ड रिकॉर्ड 7 छक्के जड़े हैं? तो दोस्तों यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ जो कि मुंबई से खेलते हैं, यूपी के शिवा सिंह के खिलाफ एक ओवर में 7 छक्के मारे, पांचवी बॉल नो बॉल थी दोस्तों। क्वार्टर फाइनल में ये मैच हुआ था। विजय हजारे ट्रॉफी फाइनल में मुंबई पहुंची, महाराष्ट्र पहुंचा, मतलब महाराष्ट्र पहुंचा और सौराष्ट्र से हार गया। ऋतुराज गायकवाड़ ने यहां दोहरा शतक बनाया था, फाइनल में शतक लगाया था, लेकिन फिर भी महाराष्ट्र हार गया फाइनल में और सौराष्ट्र ने इस बार की विजय हजारे ट्रॉफी जीत ली है।
बार की विजय हजारे ट्रॉफी जीत ली है। एन जगदीशन ने 277 रन बना करके दोस्तों एक नेशनल रिकॉर्ड भी बनाया है ए क्लास कैटेगरी मैच में। दोस्तों यूपी की पहली महिला पुलिस कमिश्नर के रूप में किससे अपॉइंट किया गया है? लक्ष्मी सिंह को अपॉइंट किया गया। यूपी में अभी तक कोई महिला पुलिस कमिश्नर नहीं थी। नोएडा पुलिस कमिश्नर के रूप में इन्हें अपॉइंट किया गया है लक्ष्मी सिंह को। दोस्तों धारावी जो कि दुनिया का सबसे बड़ा स्लम एरिया है, उसको दोस्तों अदानी को दे दिया गया है 5069 करोड़ में। अदानी ग्रुप ने इसको खरीद लिया है। अब यहाँ पे बहुत बड़े बड़े मॉल्स, बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें होंगी। पहले तो इनका रीडेवलपमेंट होगा ताकि ये स्लम एरिया यहाँ से ख़त्म हो। ठीक है, ये पैसा जो है दिया गया है, मतलब अब इसमें अडानी जो है अपने पैसे का पूरा यूज़ करेंगे। झुग्गी झोपड़ियों वालों का पुनर्वास करेंगे और 7 साल में 2.5 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है दोस्तों। दुनिया का सबसे बड़ा स्लम माना जाता है धारावी। दोस्तों भारत किस देश से नवंबर 2022 में दाहेज टर्मिनल गुजरात में अपना पहला कार्गो तांगगू LNG संयंत्र प्राप्त करेगा? तो दोस्तों ये प्राप्त करेगा इंडोनेशिया। इंडोनेशिया जो है दोस्तों भारत से भारत प्राप्त करेगा, इंडोनेशिया से भारत LNG प्राप्त करेगा दोस्तों। ठीक है, LNG tanker BW Helios जो है वो जो है 1,32,000 क्यूबिक मीटर LNG लेकर के आ रहा है। ठीक है, दाहेज टर्मिनल में गुजरात में दोस्तों ये पहला कार्गो भारत प्राप्त करेगा इंडोनेशिया से। दोस्तों RBI की क्वार्टरली रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि बैंकों की जो क्रेडिट ग्रोथ है वो 17.2% बढ़ गई है, 17.2% की ग्रोथ है। टर्म डिपॉजिट की जो ग्रोथ है दोस्तों वो जो 10.2% की है। और RBI ने दोस्तों 7 कोऑपरेटिव बैंकों पर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के तहत जुर्माना भी लगा दिया है। जो राष्ट्रीय कोऑपरेटिव बैंक मुंबई पे लगाया है, भारत कोऑपरेटिव बैंक मुंबई पे लगाया है, Indian mercantile cooperative bank Lucknow पे लगाया है, चित्तूर कोऑपरेटिव बैंक चित्तूर आंध्र प्रदेश पे लगाया है, कंबम कोऑपरेटिव बैंक कंबम आंध्र प्रदेश पे लगाया है, नेशनल कोऑपरेटिव बैंक बेंगलुरु कर्नाटका पे लगाया है, Tiruchirappalli district cooperative bank Tiruchirappalli Tamil Nadu पे लगाया। इन 7 कोऑपरेटिव बैंकों पर जुर्माना भी लगाया है। दोस्तों किस बैंक ने हाल ही में फाइनेंशियल ईयर 22-23 के लिए दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड के माध्यम से 10,000 करोड़ रुपए जुटाने को मंजूरी दी है? 10,000 करोड़ रुपए जुटाएगी SBI। SBI ने पहले भी दोस्तों फार्मोसा बॉन्ड से 300 मिलियन जुटाए हैं और 650 मिलियन डॉलर जो है उसने ग्रीन बॉन्ड के थ्रू जुटाए थे। SBI इसमें जो है नंबर 1 पे रहा है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों name the bank that has recently partnered with Active.ai to provide dealer finance. Dealer finance dealership Active.ai के साथ पार्टनरशिप करने वाले बैंक का नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। क्या नाम है मेरे भाई? कोटक महिंद्रा बैंक नाम है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया। कोटक महिंद्रा बैंक के मालिक उदय कोटक हैं दोस्तों, जो एशिया के सबसे अमीर बैंकर हैं, ठीक है। दोस्तों नवंबर में जारी फोर्ब्स की भारत की 100 सबसे अमीर लोगों की सूची में 150 बिलियन अमेरिकी डॉलर की संपत्ति के साथ सबसे अमीर आदमी बनके गौतम अदानी उभरे हैं। गौतम अदानी जो धारावी को जो है दोस्तों पुनर्वास करेंगे। 88 बिलियन के साथ दोस्तों मुकेश अंबानी सेकंड नंबर पे हैं। अदानी दोस्तों एशिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन है और वर्ल्ड के सेकंड रिचेस्ट पर्सन भी हैं, ठीक है। इसके अनुसार दोस्तों 16.4 बिलियंस के साथ सावित्री जिंदल जो कि ओपी जिंदल ग्रुप की दोस्तों चेयरपर्सन है, वो भारत की सबसे अमीर महिला है दोस्तों, भारत की सबसे अमीर महिला चुनी गई हैं दोस्तों, ठीक है। ये फोर्ब्स की सूची के अनुसार दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है। और फोर्ब्स की सूची के अनुसार ये दुनिया के दूसरे सबसे अमीर आदमी है, ये बात भी याद रखिएगा। दोस्तों फिक्की के ग्लोबल स्पोर्ट्स समिट टर्फ और इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड के 11th addition के संबंध में कौन से पॉइंट सही हैं? तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपका मानव रचना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो कि फरीदाबाद हरियाणा के सेक्टर 14 की है, उसे बेस्ट स्कूल इसी फरीदाबाद वाले एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में दोस्तों जो है डायरेक्टर हैं, इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है, ये भी सही है। अवनी लेखरा जो कि इंडियन पैरालंपियन है, राइफल शूटर है, इन्होंने जिन्होंने 2 मेडल टोक्यो पैरालंपिक में जीता था, इन्हें para sports person of the year का अवार्ड मिला है, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल सही है, फरीदाबाद हरियाणा की इंस्टीट्यूट को और उस इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर को मिला है, सरकार तलवार को, और दोस्तों अवनी लेखा को भी मिला है यहाँ पे अवार्ड। ओके, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों हाल ही में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के हेड के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के हेड के रूप में सुंदर रमन रामामूर्ति को अपॉइंट किया गया। सुंदर रमन रामामूर्ति को अपॉइंट किया गया, एस रामामूर्ति को अपॉइंट किया गया है सीईओ और एमडी के रूप में। दोस्तों बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरमैन कौन है ये आपको बताना है, ठीक है, बताएंगे कि नहीं बताएंगे? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में दोस्तों एसएस मुंद्रा कौन सी पोस्ट पर है? 1875 में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आई थी, भारत की सबसे पुरानी स्टॉक एक्सचेंज है। एलआईसी ने भारत बिजली लिमिटेड में अपनी हिस्सेदारी को 6.695 से घटाकर 4.54% कर दिया। दोस्तों अभी एलआईसी ने 30% शेयर अपना जो है 30.24% शेयर अभी बेचा है आईडीबीआई बैंक में, और 30.48% शेयर को भारत सरकार ने बेचा है आईडीबीआई बैंक से, ठीक है। एलआईसी 1 सितंबर 1956 को आई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, एमआर कुमार इसके हेड हैं। ये थर्ड स्ट्रॉन्गेस्ट और 10th valuable किया था। दोस्तों JC flower asset reconstruction company में 9.9% हिस्सेदारी यस बैंक ने हासिल करी है। यस बैंक ने अभी कुछ दिन पहले इस एआरसी को दोस्तों अपनी कुछ एनपीए को बेचने को दिया था, लेकिन इसके पास पैसा नहीं है, इसलिए यस बैंक ने इससे शेयर ही ले लिया कि तुम अपना शेयर ही दे दो, ठीक है। दोस्तों दुनिया भर में एविएशन सेफ्टी अवेयरनेस वीक कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे एविएशन सेफ्टी अवेयरनेस वीक मनाया जाता है 28 नवंबर से 2 दिसंबर के बीच में। दोस्तों अभी एरो शो को भी दोस्तों बेंगलोर में आयोजित किया गया था, एक एरो शो को भी जो है बेंगलोर में आयोजित किया गया था। विंग्स 2022 को दोस्तों बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में आयोजित किया गया था। दोस्तों which state will set up a separate Divyang welfare department, एक अलग दिव्यांग कल्याण विभाग की स्थापना जो है यह महाराष्ट्र सरकार करने जा रही है, महाराष्ट्र सरकार करने जा रही है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए दोस्तों मनरेगा जो कि 2005 में आई थी एक्ट और 2006 में आई थी योजना, दुनिया की सबसे बड़ी रोजगार गारंटी योजना है दोस्तों। 100 दिन का रोजगार इसमें दिया जाता है, रेन फेडेड एरिया में 150 दिन का दिया जाता है, ठीक है, जहां कृषि अच्छे से नहीं हो सकती। दोस्तों इसमें सुधार के लिए एक पैनल बनाया जा रहा है जिसे हेड करेंगे अमरजीत सिन्हा। कौन हेड करेगा मेरे भाई? अमरजीत सिन्हा जी हेड करेंगे। ओके क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों food safety and standard authority of India ने किस जानवर को खाने लायक बता दिया है? फूड एनिमल, खाद्य पशु के रूप में अनुमति दे दिया है, अप्रूवल दे दिया है। तो हिमालयन याक को खाने लायक पशु के रूप में मंजूरी दे दिया है दोस्तों, फूड एनिमल के रूप में, ताकि जो है कन्वेंशनल मिल्क और मीट इंडस्ट्री इसको जो है दोस्तों इसकी पॉपुलेशन को बढ़ाए, इसकी पॉपुलेशन कम ना हो, इसकी जो है लोग पशुपालन करें। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये काम किया गया, इसका दूध और मांस उद्योग का हिस्सा बना दिया है। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा शहर फरवरी 2023 में G20 finance minister और सेंट्रल बैंक के गवर्नरों के बैठक की मेजबानी करेगी? तो दोस्तों यहाँ पर बेंगलुरु में G20 की मीटिंग होगी। दोस्तों G20 की सारी मीटिंग 2023 में भारत में ही होगी। अभी 4 तारीख से शुरू हो गई है उदयपुर में शेरपा की मीटिंग, शेरपाओं की मीटिंग शुरू हो गई। 100 मॉन्यूमेंट्स को रोज जो है रोशन कर दिया गया। 1 दिसंबर से भारत के पास प्रेसिडेंसी आ गई है, ठीक है, और जो 30 नवंबर तक रहेगी दोस्तों 2023 तक भारत के पास। वसुधैव कुटुंबकम इसकी टैगलाइन है दोस्तों। G20.in इसकी वेबसाइट है और थीम है दोस्तों one family one future one earth. ठीक है, G20 troika में इंडोनेशिया, इंडिया और ब्राजील है दोस्तों, क्योंकि 2021 वाला इटली में हुआ, 2022 वाला इंडोनेशिया में। 2008 G20 की स्थापना 1999 में हुई थी। 2008 में पहली मीटिंग वाशिंगटन DC में हुई थी, जिसमें 19 देश हैं और 20वां देश यूरोपियन यूनियन है, जो खुद 27 देशों का एक संगठन है। दोस्तों 9 देशों को G20 में भारत ने इनवाइट किया है, जिसमें इजिप्ट और बांग्लादेश जैसे देश भी हैं। इजिप्ट के राष्ट्रपति Abdel Fattah al Sisi Republic Day के चीफ गेस्ट भी होंगे। दोस्तों आपको बताना है कि NRI day पे कौन हमारे यहाँ का चीफ गेस्ट होने वाला है। दोस्तों रेलवे किस वर्ष तक यूरोप, दक्षिण अमेरिका और पूर्वी एशिया के बाजारों में वंदे भारत ट्रेनों का प्रमुख एक्सपोर्टर बन जाएगा? तो ये दोस्तों 2025-26 तक बन जाएगा। वंदे भारत एक्सप्रेस 5वीं चलाई गई दोस्तों, मैसूर से चेन्नई तक, साउथ इंडिया की पहली है वो वंदे भारत एक्सप्रेस 5वीं। दोस्तों उसे KSR railway station Bengaluru से हरी झंडी मोदी जी ने दिखलाई थी और बेंगलुरु से वहीं से काशी यात्रा ट्रेन भी शुरू की गई थी, भारत गौरव काशी यात्रा ट्रेन। दोस्तों इस ट्रेन को भारतीय इंजीनियरों द्वारा बनाया गया था। भारत की पहली engineless semi speed high speed train है दोस्तों, जिसे integral rail coach factory Chennai ने बनाया है। ठीक है, क्लियर है। स्लीपर कोच वाली ट्रेन का भी दोस्तों 2024 की पहली तिमाही तक चालू हो जाएगा, क्योंकि वंदे भारत अभी केवल सीटिंग वाली ट्रेन है। ठीक है, 400 वंदे भारत ट्रेनों में से 100 में यह तकनीक होगी दोस्तों 2025 तक।
दोस्तों किस मंत्रालय ने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए सरकारी प्रक्रिया री इंजीनियरिंग में उत्कृष्टता कैटेगरी में ई गवर्नेंस के लिए गोल्डन पुरस्कार जीता है, गोल्ड अवार्ड जीता है? तो दोस्तों ये पंचायती राज मिनिस्ट्री ने जीता है। पंचायती राज मिनिस्टर गिरिराज सिंह जी हैं दोस्तों, ठीक है, याद रहेगा। 18 ई गवर्नेंस पहलों को 5 श्रेणियों के तहत ई गवर्नेंस के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए गए, ठीक है। पंचायती राज मंत्रालय के e Panchayat mission mode project, e Gram Swaraj और ऑडिट ऑनलाइन ने दोस्तों गोल्ड अवार्ड जीता है। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने जो दोस्तों यहाँ पे किया है, एमबी बता रहे हैं और सब लोग बता रहे हैं, शिव कुमार भी बता रहे हैं कि इंदौर में होगा एनआरआई डे और चीफ गेस्ट हैं दोस्तों गुयाना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली, मोहम्मद इरफान अली, और इंदौर इस बार होस्ट कर रही है। बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। तो ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने weekly current affairs को कंप्लीट किया रैपिड फायर राउंड में। कल भी हुई थी ये सेशन और आज भी हुई है दोस्तों। ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने इसे कंप्लीट किया है दोस्तों। तो अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो और हमसे जुड़े रहना है लगातार, हमारे हर वीडियोस लिंक को जानना है, क्विज खेलना है, तो आपको टेलीग्राम को दोस्तों ज्वाइन करना होगा, GA by Piyush sir Telegram को, जहां पे आपको पीडीएफ्स मिलेंगे, जहां पे आपको सारे पीडीएफ्स मिलेंगे, ठीक है, क्लियर है। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन को दोस्तों दबा लीजिए ताबड़तोड़ तरीके से, क्योंकि ये है जीए जीके जीएस का वन स्टॉप सेंटर दोस्तों। इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, एक बार विजिट करिए आप चैनल को, खुद ही आप समझ जाएंगे कि आपके मतलब का चैनल है और आपके एग्जामिनेशन में जो है हाईएस्ट अटेम्प्ट अगर कहीं से होगा, अगर आपके एग्जामिनेशन में करंट अफेयर आता है, चाहे वो एसएससी सीजीएल हो या आईबीपीएस पीओ हो या sbi clerk हो, sbi po या एसएससी जीडी हो या स्टेट लेवल हो या आईएएस लेवल हो, तो दोस्तों यहीं से आपको हाईएस्ट अटेम्प्ट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे पूरी एनालिसिस एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के साथ आपको रटा दिया जाता है इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत बड़ा गेम चेंजर बनेगा। चलिए दोस्तों इन्हीं सब बातों के साथ विदा लेते हैं। रात को 9 बजे रोज क्लास होती है बेस्ट 206 मंथ करंट अफेयर की, वहां पर दोस्तों आप लोगों को डेली आना है और अपने जो है तैयारी को पुख्ता करना है। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, love you all.